HDNEWS. हर मंगलवार को इंदौर के कलेक्टर कार्यालय में जनसुनवाई होती है, जहां पीड़ित लोगों को राहत पहुंचाने का कार्य अधिकारियों द्वारा किया जाता है। मंगलवार 8 फरवरी को भी कलेक्टर कार्यालय में जनसुनवाई कक्ष में 80 से अधिक पीड़ित पहुंचे। सबसे बड़ी बात यह है कि अधिकांश शिकायत जमीनों, प्लॉटों एवं मकानों से धोखाधड़ी से संबंधित ही थी। जमीन संबंधी धोखाधड़ी के ऐसे ही एक मामले में तिल्लौर खुर्द गांव का पीड़ित किसान परिवार पहुंचा। पीड़ित किसान परिवार के मुकेश पाटीदार ने बताया कि हमने 27 सदस्यों के परिवार की जीविका का सहारा ग्राम बिहाड़िया तहसील बिचौली हपसी जिला इंदौर में स्थित तीन एकड़ की छोटी सी कृषि भूमि है। हमारी उक्त कृषि भूमि को दीपक बामन, प्रभाकांत शर्मा, निवेदिता शर्मा, राजेश भट्ट, अनिल शर्मा, विष्णु मंडोवरा, अशोक कासलीवाल, गीतेश चौहान सभी निवासी इंदौर तथा दिनेश पाटीदार निवासी गांव तिल्लौर खुर्द ने फर्जी दस्तावेजों से धोखाधड़ी कर छल कपट करते हुए अपने नाम विक्रय पत्र का पंजीयन करवा लिया। अत्यंत ही दुखद बिंदु यह है कि इस धोखाधड़ी में सरकारी तंत्र भी शामिल है। आश्चर्य की बात तो यह है कि एक ऐसी पावर ऑफ अटर्नी जिसमें विक्रय का कोई अधिकार नहीं है तथा खसरा नंबर भी नहीं है और निरस्त भी है, वहीं माननीय न्यायालय के स्थगन आदेश को कचरे में पटक कर नामांतरण तक करवा लिया गया है। अनपढ़ लाचार किसानों के साथ धोखाधड़ी करते हुए उन्हें दीपक वामन पिता उदयराम बामन ने उज्जैन जिले की घटिया तहसील के ग्राम आंवलिया में एक ऐसी जमीन के विक्रय पत्र का अनुबंध कर लिया जो जमीन उनके नाम की थी ही नहीं, बल्कि वह जमीन वास्तव में किसी राजेश जोशी नाम के व्यक्ति की थी। उक्त जमीन के पेटे दीपक वामन ने दो करोड़ पैंतालीस लाख पचास हजार की कीमत बताई तथा 27 मई 2016 को हमारी ग्राम बिहाड़िया तहसील बिचौली हपसी स्थित तीन एकड़ की कृषि भूमि की कीमत एक करोड़ पंचानवे लाख रुपए तक करते हुए हमसे उज्जैन के घटिया तहसील के गांव आंवलिया की उक्त जमीन की अदला बदली का अनुबंध लेख लिखवा कर अंतर की राशि बावन लाख पचास हजार नगद भी ले ली। दीपक बामन ने हमें जो जमीन बेची वह उसकी थी ही नहीं, बल्कि उस जमीन का मालिक रा, राजेश पिता पन्नालाल जोशी निवासी इंदौर है तथा आज भी उसी का कब्जा है। कथित आरोपी दीपक बामन ने हम प्रार्थीगण का एक आम मुख्तियारनामा 24 अगस्त 2016 को उपपंजीयक कार्यालय इंदौर में उसके पक्ष में निष्पादित करवा लिया है तथा हमसे अंगूठे निशानी व हस्ताक्षर करवा लिए हैं तथा तीन एकड़ भूमि के रजिस्टर्ड विक्रय पत्र अपने सहयोगी के नाम निष्पादित कर दिए, जिसका एक भी रुपया हमें नहीं मिला। एक दुख का विषय यह भी है कि इस धोखाधड़ी में पाटीदार परिवार का सदस्य मनीष पाटीदार व रिश्तेदार दिनेश पिता बालकिशन पाटीदार भी शामिल हैं। पीड़ित चिंताबाई पाटीदार, कमलाबाई पाटीदार, जानकीलाल पाटीदार ने दीपक बामन के खिलाफ धोखाधड़ी की शिकायत 21 दिसंबर को खुड़ैल थाने में तथा 20 जनवरी को पुलिस उप निरीक्षक ग्रामीण रेंज इंदौर को भी की है। पीड़ित किसान परिवार ने बताया कि उन्हें विश्वास है कि कलेक्टर की जनसुनवाई में उनके साथ न्याय होगा। इसी आशा के साथ वे आज परिवार सहित जनसुनवाई में आए हैं। आपको बता दें कि उक्त जमीन की कीमत लगभग छह करोड़ रुपए है।
क्या समस्या की समस्या को लेकर आज कलेक्टर ऑफिस में
सर हमारी ज़मीन के विवाद के चक्कर में आए थे सर। सर हमारी ज़मीन क्या है कि फर्जी तरीके से दीपक बामन ने बेच दी और उस सिलसिले में हम आए थे सर। और क्या है कि उसने बेची, नामांतरण भी करवा लिया और ये तो इसके बाद में आज बटांकन करवाने की तैयारी पे है सर और हमारे बगैर बताए हुए सर।
कहाँ पर जमीन है? कहाँ पर
तिल्लौर खुर्द में बिहाड़िया में लगती है सर वो।
कौन है जिनने नकली फर्जी बना?
दीपक बामन सर।
कितनी ज़मीन है?
सर तीन एकड़ ज़मीन है।
क्या कराएँगे अब आप आगे?
सर कलेक्टर साहब से रिक्वेस्ट थी कि इसमें हमको न्याय दिलाए और हमने जो जिसका उसको पावर ही नहीं दिया था इन लोगों ने तो उसको भी भेज दी सर उसने फर्जी तरीके से।
कितनी कीमत होगी लगभग ज़मीन?
सर छः करोड़ रुपए करीबन है।